आज हम Class 9th का एक टॉपिक work या फिर कार्य के बारे में पढ़ेंगे। ये टॉपिक Class 9th के लिए इम्पोर्टेंट टॉपिक है। इसको हम कुछ इलस्ट्रेशंस के माध्यम से सीखेंगे। सबसे पहले देखिए, कोविड सिचुएशन की वजह से बहुत सारे लोगों को वर्क फ्रॉम होम करना पड़ रहा है। उसी में एक लड़की है नीना, जो घर से काम करती है। चार पाँच घंटे काम करने के बाद वह सोचती है कि आजकल बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क कर रही है, लेकिन क्या साइंटिफिक डेफिनेशन के हिसाब से उसने कोई काम किया है? It's it doing work as per scientific definition? इस चैप्टर में हम work या फिर कार्य की जो वैज्ञानिक परिभाषा है उसके बारे में समझेंगे। नेक्स्ट सिचुएशन में रोहन नाम का एक लड़का है जिसने नए घर में शिफ्ट किया है और वो अपनी चीज़ों को इधर उधर सेट कर रहा है। तो उसी तरह से वो एक सोफ़े को सेट करने की कोशिश कर रहा है और सोफ़े को पुश कर रहा है, जैसा कि आपको इस जो इमेज है इसके अंदर दिखाई दे रहा है। रोहन इस डायरेक्शन में सोफ़े को पुश करने की कोशिश कर रहा है और उसको पुश करने में कामयाब भी हो रहा है। मतलब रोहन ने इस सोफ़े के ऊपर एक फोर्स लगाया और सोफ़ा अपनी जगह से डिस्प्लेस हो गया, मतलब सोफ़ा जो है वो मूव किया अपनी पोजीशन से। तो क्या इस सिचुएशन में रोहन ने कोई काम किया है? जवाब है यस, हाँ, रोहन ने काम किया है। वहीं एक और सिचुएशन है हमारे पास, राहुल बस स्टैंड पर अपने लगेज के साथ बस का वेट कर रहा है। काफ़ी टाइम होने के बाद वो थोड़ा थका हुआ फील कर रहा है और उसके मन में एक सवाल आया कि क्या उसने कोई काम किया? इसका जवाब है नहीं। कारण क्या है कि वह अपनी जगह पर स्टिल खड़ा हुआ है, सामान उसने पकड़ा हुआ है, सामान की वजह से वो थका हुआ फील कर रहा है, लेकिन वो अपनी जगह से हिला नहीं है, वहीं पे एकदम स्टैंड है, खड़ा है एकदम से, ठीक है, पोजीशन उसकी बदली नहीं है, ना ही वो अपनी जगह से डिस्प्लेस हुआ है। इन दोनों सिचुएशन में एक चीज़ हम समझ सकते हैं। पहली वाली सिचुएशन में, पहली वाली सिचुएशन में रोहन ने सोफे को धक्का लगाया, फोर्स लगाया और सोफ़ा अपनी जगह से मूव किया। वहीं दूसरी सिचुएशन में कोई भी चीज़ मूव नहीं हुई और वो अपनी जगह पर स्टिल खड़ा हुआ था। तो इन दोनों सिचुएशन से हम यहाँ पर एक इलस्ट्रेशन से इसको सीखेंगे कि दोनों ही सिचुएशन से क्या कंक्लूजन निकलता है। देखिए, हमारे पास एक ब्लैक कलर की जो आपको यहाँ डॉट दिख रही है, ये एक बॉडी है जिसके ऊपर फोर्स लगाया जाता है और फोर्स लगाने से फोर्स की डायरेक्शन में वो डिस्प्लेस हो जा रही है और उसका डिस्प्लेसमेंट जो है वो एस है। यहाँ पर एफ फोर्स अप्लाई हुआ था और जो बॉडी है वो एस डिस्प्लेसमेंट कवर की। तो इस सिचुएशन में हम कहेंगे work is said to be done. मतलब यहाँ पर हमने देखा कि फोर्स लगाया गया और फोर्स लगाने से जो बॉडी है वो अपनी जगह से डिस्प्लेस हो गई।
यह कुछ कुछ हमारी पहली सिचुएशन जैसी है जहां पर रोहन ने सोफे को धक्का लगाया था और सोफ़ा अपनी जगह से मूव किया था, डिस्प्लेस किया था। तो इन दोनों तीनों एग्जाम्पल से हम एक चीज़ कंक्लूड कर सकते हैं कि किसी सिचुएशन में ये कहा जाएगा कि काम हो रहा है, उसके लिए हमारे पास दो कंडीशन है। सबसे पहली condition, force is applied on the object, मतलब कोई बल, कोई फोर्स जो है वो ऑब्जेक्ट पे लगाया जाए और जो ऑब्जेक्ट है वो अपनी पोजीशन से डिस्प्लेस हो, मतलब कुछ ना कुछ अपनी जगह से वो खिसके आगे, डिस्प्लेसमेंट अगर होगा तब हम कहेंगे कि वहाँ पे वर्क डन हुआ है। तो दो सिचुएशन इंपॉर्टेंट है वर्क डन के लिए। सबसे पहली फोर्स अप्लाइड होना चाहिए और दूसरा जो ऑब्जेक्ट है वो अपनी पोजीशन से डिस्प्लेस होना चाहिए। ये साइंटिफिक डेफिनेशन है या फिर साइंटिफिक तरीके से इस तरह से हम work को समझ सकते हैं। जो वर्क डन का जो, अ, फॉर्मूला होता है वो कुछ इस तरह का होता है, work is equal to force into displacement. हम work को W से डिनोट करते हैं, फोर्स को F से डिनोट करते हैं और डिस्प्लेसमेंट को S से डिनोट करते हैं। तो हमारे पास work का एक्सप्रेशन आ गया, work is equal to F into S. हम जानते हैं कि फोर्स की यूनिट जो है वो न्यूटन होती है और डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस जो है उसकी यूनिट मीटर होती है। तो इस तरह से इन दोनों को कंबाइन करके जो work है, जो कार्य है, उसकी यूनिट निकल के आती है न्यूटन मीटर, या फिर इसको जूल के नाम से भी जाना जाता है। तो इस स्लाइड से हम एक बार दोबारा से मैं रिपीट करता हूँ, किसी बॉडी के ऊपर वर्क डन कब कहा जाता है, जब उसके ऊपर एक फोर्स लगाया जाए और फोर्स लगाने से वो बॉडी अपनी पोजीशन से डिस्प्लेस हो। फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट जो है वो work के बराबर होता है, इसकी यूनिट न्यूटन मीटर या फिर जूल होती है। अब हमारे पास एक और इलस्ट्रेशन है पॉजिटिव और नेगेटिव work को समझने के लिए। देखिए, work दो प्रकार का हो सकता है, पॉजिटिव work भी हो सकता है और नेगेटिव work भी हो सकता है। इसको समझने के लिए हमारे पास एक इलस्ट्रेशन है। दो प्लेयर हैं, player number one and player number two. ये टग ऑफ वार या फिर रस्सा कसी खेल रहे हैं। प्लेयर वन इस डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है और प्लेयर टू इसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगा रहा है। लेकिन प्लेयर वन जो है वो हमारा ताकतवर प्लेयर है, तो इसकी वजह से जो फोर्स है वो ज़्यादा लग रहा है और नेट डिस्प्लेसमेंट जो है वो प्लेयर वन की डायरेक्शन में हो रहा है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि जो प्लेयर वन है उसने जो टग ऑफ वॉर का मैच है वो जीत लिया और प्लेयर टू जो है वो मैच हार गया। अब यहाँ पर एक चीज़ देखने की है, प्लेयर वन के लिए जो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट है उनकी डायरेक्शन सेम है। अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन सेम होती है तो हम कहेंगे work जो है वो पॉजिटिव हुआ है। वहीं दूसरे प्लेयर के लिए फोर्स की डायरेक्शन अलग है और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन अलग है। आप देख सकते हैं दूसरे प्लेयर के लिए फोर्स की डायरेक्शन ये है और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन ये है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन है और जब ऐसा होता है तो जो वर्क डन है वो नेगेटिव होगा।
तो इस इलस्ट्रेशन से हमें समझ आता है फॉर प्लेयर वन, प्लेयर वन के लिए पॉजिटिव वर्क डन हुआ है या प्लेयर वन ने जो काम किया है वो पॉजिटिव है और जो प्लेयर टू है उसके लिए नेगेटिव वर्क डन हुआ है। तो हम यहाँ से इस सिचुएशन से कंक्लूड कर सकते हैं कि अगर फोर्स और डिस्प्लेसमेंट दोनों की डायरेक्शन सेम है तो वर्क डन जो है वो पॉजिटिव होगा। जैसे work is equal to force into displacement होता है, देखिए यहाँ पर कोई नेगेटिव साइन नहीं है तो ये पॉजिटिव वर्क हुआ। वहीं दूसरी ओर जब फोर्स और डिस्प्लेसमेंट जो है उनकी डायरेक्शन अलग-अलग हो, फोर्स जाए लेफ्ट में, डिस्प्लेसमेंट हो राइट साइड, तो वहाँ पर अपोजिट डायरेक्शन हो गई, तो जो वर्क है वो नेगेटिव कहलाएगा। इसका देख लीजिए formula, work is equal to F into minus S. Minus S दिखाता है कि डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में हुआ है, ये माइनस बाहर आ जाएगा तो आ जाएगा work is equal to minus F into S. इसका मतलब जो ओवरऑल वर्क है जो सेकंड सिचुएशन में वो नेगेटिव वर्क हुआ है। मुझे उम्मीद है कि आपको वर्क डन कार्य जो है वो समझ आया होगा, पॉजिटिव और नेगेटिव वर्क को भी आप समझ सके होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए सभी का थैंक यू।